नमस्कार, Capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। राहुल गांधी Europe के दौरे पर गए हुए हैं। उन्होंने Brussels बेल्जियम में यूरोपीय संसद के सदस्य के साथ एक राउंड टेबल मीटिंग में हिस्सा लिया, जहां राहुल गांधी के साथ कुछ देश विरोधी चेहरे नजर आए और साथ ही राहुल गांधी ने हमेशा की तरह इस बार भी देश विरोधी बयान दिया। राहुल गांधी ने विदेशी धरती से एक बार फिर भारतीय लोकतंत्र को खतरा बताया। राहुल गांधी ने कहा कि देश में अल्पसंख्यक सुरक्षित नहीं है। मोदी सरकार आम लोगों की बातों पर ध्यान नहीं दे रही है और केवल अपने कुछ खास लोगों की बात सुनती है। अडानी, मणिपुर, कश्मीर, चाइना से लेकर हर उस मुद्दे पर बयान दिया जिसकी आलोचना राहुल गांधी सालों से करते आ रहे हैं। साथ ही जी ट्वेंटी समिट में मल्लिकार्जुन खड़गे को नहीं बुलाने पर ऐतराज भी जताया है। तो राहुल गांधी का Europe दौरा, एजेंडा वही, इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
राहुल गांधी के Europe दौरे का इस बार का एजेंडा क्या है?
देखिए, इनकी तो जो भी पहले से निर्धारित प्रोग्राम होते हैं वो भी इसी आधार पर होते हैं कि आपसे क्या सवाल किया जाएगा और क्या जवाब दिया जाएगा। इस बार राहुल गांधी थोड़ा सा पहले से बैलेंस करते नजर आए, क्योंकि पहले ही Congress इन मुद्दों पर घिर चुकी है, तो इसलिए राहुल गांधी को थोड़े सलाह दी गई कि बैलेंस करते हुए बात करो और कुछ मुद्दों पर सरकार का समर्थन कर दो। यूक्रेन का मुद्दा यही है। यूक्रेन रूस के युद्ध में राहुल गांधी के बोलने से पहले मनमोहन सिंह बात करते हैं और मनमोहन सिंह से इंटरव्यू लिया जाता है, कई मुद्दों पर चर्चा होती है जी ट्वेंटी समिट को लेकर, और उसमें मनमोहन सिंह बताते हैं कि रूस और यूक्रेन के मुद्दे पर जो युद्ध चला उसमें भारत सरकार की नीति बेहतर रही है, यानी कि नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए जिस तरीके से रूस पर आर्थिक प्रतिबंध में भारत शामिल नहीं हुआ, ये भारत के लिए अच्छी बात है और पीएम मोदी की उस नीति की सराहना की। अब राहुल गांधी इस नीति के विरोध में कैसे बेल्जियम में बोल सकते थे? अगर राहुल गांधी के ही जो पार्टी है उसके पूर्व प्रधानमंत्री, जिनको बड़ा इकोनॉमिस्ट इन लोगों ने बताया, और वही इस नीति की सराहना कर रहे हैं, तो वो नहीं बोल सकते थे, इसलिए इस मुद्दे पर उन्होंने सरकार का समर्थन किया। ये बैलेंस अप्रोच बताया जाता है कि जो आपको आसपास के लोगों को खुश करना है तो कुछ चीजें विरोध में बोलिए, कुछ समर्थन में बोल देना चाहिए। जो पिछले दिनों अमेरिका या ब्रिटेन जब यात्रा पर गए तो उस समय उन्होंने पूरी निगेटिविटी फैलाई, इस समय पॉजिटिव होते हुए निगेटिव आए, क्योंकि निर्धारित था मुद्दा, निर्धारित थे सवाल, और इसलिए जी ट्वेंटी पर उन्होंने बीच-बीच का रास्ता अपनाया। अब बुराई तो करनी थी, लेकिन आप ऐसे कैसे बुराई कर सकते हैं कि मेजबानी जो जी ट्वेंटी के भारत को मिला है वो गलत है? ये तो कहा नहीं जा सकता। इसलिए एक नया मुद्दा ले आए, और वो मुद्दा क्या था? जी ट्वेंटी के डिनर में Congress के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे को आमंत्रित नहीं करना, और उसको लेकर क्या कहा कि ये देखिए कि इतने बड़े आयोजन में विपक्ष को कैसे दरकिनार किया जा रहा है। मतलब भारत में डेमोक्रेसी नहीं है और सरकार, वही जो सरकार है, तानाशाही रवैया अपना रही है। अब इनके झूठ को देखिए कि ये बताते हैं कि विपक्ष को इग्नोर किया जा रहा है। विपक्ष यानी कि 60% रिप्रेजेंटेशन जिसका है उसको भाव नहीं दिया जा रहा, वैल्यू यही विपक्ष की हिंदुस्तान में है। लेकिन विपक्ष क्या Congress है? अभी के समय में अगर देखें तो लोकसभा में 10% के आसपास रिप्रेजेंटेशन Congress का है, और अभी जो निमंत्रण भेजा गया है उसमें कैबिनेट मिनिस्टर के साथ-साथ स्टेट के चीफ मिनिस्टर को निमंत्रण भेजा गया। अब चीफ मिनिस्टर Congress के भी हैं, अगर आप नहीं जा रहे हो तो उसमें सरकार की गलती नहीं है, लेकिन जो लोग जा रहे हैं वो विपक्ष में नहीं बैठे हैं। पश्चिम बंगाल में Congress की कितनी सीटें हैं? एक भी सीटें विधानसभा में नहीं है। एक जीते थे उपचुनाव में, वो भी टीएमसी में शामिल हो गए विधायक। तो ऐसे में आप किस तरह का विपक्ष अपने आप को कहते हो कि हम पूरे विपक्ष के 60% लोगों को रिप्रेजेंट करने वाले विपक्ष हैं? अगर नीतीश कुमार जा रहे हैं, ममता बनर्जी जा रही है, तो वो विपक्षी पार्टी के नेता नहीं है। एम के स्टालिन आ रहे हैं तो वो विपक्षी पार्टी के नेता नहीं है। क्या उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं है? ये 60% नहीं बल्कि 8 से 10% लोगों का रिप्रेजेंट करने वाले Congress पार्टी है, जो उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में 2% वोट लेकर आने वाली पार्टी है। बिहार में 2.5 से 3% वोट लेकर आती है और पश्चिम बंगाल में 4-5% वोट इसको मिलता है। दिल्ली के चुनाव में भी 5% के आसपास वोट मिले थे। आप किस तरीके से बात करते हो कि 60% लोगों को रिप्रेजेंट करने वाली पार्टियों को वैल्यू नहीं दिया जा रहा है, जबकि सारे स्टेट के मुख्यमंत्रियों को इनवाइट किया गया है। अब ये तो पहला झूठ है जिसमें मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम जोड़ दिया गया। यहां कोई नेता प्रतिपक्ष को बुलाने की बात नहीं हुई या किसी पार्टी के अध्यक्ष को बुलाने की परंपरा नहीं रही है। अगर पार्टी के अध्यक्ष को बुलाया जाना होता तो यहां पर 100 से ज्यादा पार्टियां हैं।
ये आप कैसे तय कर लोगे कि सिर्फ राष्ट्रीय पार्टी को बुलाया जाए? फिर स्टेट लेवल की पार्टियां कहेगी कि राष्ट्रीय पार्टी की भूमिका है, यानी संघवाद चल रहा है, जो केंद्र में है, राज्य में जो रिप्रेजेंट करने वाली पार्टियां हैं उसका कोई वैल्यू नहीं है। ये तो इस तरह के झूठ इन्होंने पहली बार कहा।
तो ये क्यों नहीं जाके बता रहे हैं वहां पे कि Congress शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों को इनविटेशन आया लेकिन हम नहीं जा रहे हैं, हमने मना कर दिया।
यही तो तथ्यों को छुपाकर कुछ तथ्यों को उजागर करने वाली बात है। अगर सीएम को इनविटेशन आता है उसकी चर्चा ना करो, लेकिन जिसे नहीं भेजा जाना है, अब सोनिया गांधी की बात तो कर नहीं सकते, क्योंकि सोनिया गांधी की बात करेंगे तो फिर ये लगेगा सोनिया गांधी Congress संसदीय दल के नेता हैं और राहुल गांधी की मां हैं, अपनी मां के बारे में बोल रहे हैं, तो मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम ले लिया। मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि पहले से ये प्रोग्राम बना के रखे हुए थे कि जब जी ट्वेंटी का समिट होगा तो हम छत्तीसगढ़ चले जाएंगे। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल उसी बात को लेकर कह रहे हैं कि हमारे पास टाइम नहीं है, क्योंकि हम यहां पर अपने पॉलिटिकल प्रोग्राम में व्यस्त हैं। उनकी व्यस्तता कैसे है? उन्होंने मल्लिकार्जुन खड़गे को पहले इनवाइट कर लिया। राहुल गांधी खुद इतने बड़े देश के आयोजन में भाग लेने के बदले, यानी पार्टिसिपेशन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता है कि वहां पर जाके डेलीगेट से आप मुलाकात करेंगे, पार्टिसिपेशन का मतलब होता है कि आप हौसला बढ़ाएंगे, Congress के कार्यकर्ताओं को बोलेंगे कि पॉजिटिव मानसिकता के साथ आप इस आयोजन में शामिल हो। आप तो ये नहीं कर रहे, आप Europe चले गए हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे छत्तीसगढ़ दिल्ली छोड़ के चले गए हैं। कोई Congress का बड़ा नेता इस मुद्दे पर बोलने के लिए तैयार नहीं है कि भारत के लिए कितनी बड़ी उपलब्धि है। आप मोदी का नाम मत लो, भारत का नाम तो ले सकते हो, लेकिन इसमें भी राहुल गांधी ने वही बातें कही। दूसरी बात, ये India शब्द को लेकर है, जो सवाल पूछे गए और इन्होंने जवाब दिया कि मोदी सरकार इतनी घबराई हुई है कि देश का नाम बदलने की कोशिश कर रही है। ये देश का नाम बदलना, ये राहुल गांधी जिस शब्दों का उपयोग कर रहे हैं ये यूरोपियन ही है, क्योंकि यूरोपीय मानसिकता है। देश का नाम बदला जा रहा है, यानी कि आप मानते हो कि इस देश का नाम India है, यानी यह मानते हो कि जो ब्रिटिश मानसिकता के इतिहासकारों ने, लोगों ने यह बताया कि ब्रिटेन के आने से पहले, ब्रिटेन के कब्जे से पहले तो भारत था ही नहीं। यहां तक कि जब भारत आजाद हुआ तो उस समय भी ब्रिटेन में यही चर्चा होती थी और कई लोगों ने, बुद्धिजीवी जो ब्रिटेन के थे, उन्होंने कहा कि भारत जैसा कोई शब्द है नहीं, ये देश तो है ही नहीं, ये तो अलग-अलग राज्यों, अलग-अलग संस्कृतियों का है, अलग-अलग भाषाओं का देश है जो सम्मिलित है, एक साथ जुड़ा हुआ है, कभी भी बिखरा हो सकता है। यहाँ तमिल है, यहाँ तेलुगु है, यहाँ हिंदी है, यहाँ पंजाबी है। ये लोग जो हैं वो कभी भी भाषा के आधार पर लड़ जाते हैं। तो क्या दुनिया में ऐसा कोई देश है जहां इन बातों पे संघर्ष नहीं होती है? लेकिन आप उसी मानसिकता के हो कि India तो तब बना जब ब्रिटिश आया, ये देश ही तब बना है, इससे पहले भी ये देश है। और भारत जो नाम है इसका India से प्राचीन नाम है, और इसलिए हम नाम बदल नहीं रहे हैं, नाम को जो गलतियां जो की गई थी उसको सुधार रहे हैं और ये प्रक्रिया में है। तो ये दूसरा जो आधार रहा इनका झूठ फैलाने का। तीसरी बात, जिस तरीके से ये बार बार वही चर्चा करते हैं, विपक्ष को खत्म किया जा रहा है, 370 खत्म करने को लेकर कश्मीर पर सवाल, वो कैसे चतुराई से उन बातों को कह गए कि अभी भी ये जो जवाहरलाल नेहरू के समय प्लीबिसाइट की बात की गई थी, रेफरेंडम की बात की गई थी, और ये प्लीबिसाइट आज भी यही बात दोहरा रहे कि हर व्यक्ति, हर लोगों की आवाज को सुननी चाहिए।
जी जी जी
डेमोक्रेसी है, सबकी आवाज सुननी चाहिए, लेकिन निर्धारित कैसे होता है कि किसकी आवाज सही है या गलत है, उसके लिए संविधान है, कानून है। सबकी आवाज सुनने का मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान परस्त लोगों को कश्मीर में जगह दी जाए। अगर आप कहते हैं कि इंटीग्रेटेड पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट है भारत का कश्मीर, तो ये मानिए और ये मानकर चलिए कि जो एलओसी के बाद भी कश्मीर है, पाक अधिकृत कश्मीर, वो भी हमारा ही हिस्सा है। हम कोई इस पर समझौता नहीं कर सकते कि कश्मीर के कुछ लोगों ने हंगामा करना शुरू कर दिया और फिर उसको पाकिस्तान के साथ समझौते के लिए तैयार हो जाएं। ये इनकी दोहरी चरित्र, दोहरा मानसिकता है कि कश्मीर पर भी इन्होंने उन देशद्रोहियों का साथ दिया जो आज आर्टिकल 370 को कमजोर करने वाले जो मोदी सरकार के फैसले थे, जो यूनियन टेरिटरी बनाया गया, उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा लड़ रहे हैं। और इसी ग्रुप की बात कर रहे हैं। और इसलिए जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में ये मामला चला और नेशनल कॉन्फ्रेंस का सांसद अकबर लोन को कहा गया कि तुमने विधानसभा के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए थे, आज यहां पर क्या करने के लिए आए हो? 370 को फिर से लागू करवाना है ताकि पाकिस्तान के साथ साठगांठ कर सके। उसी के साथ ये Congress पार्टी है। मतलब राहुल गांधी वहां पर जाके 4-5 सवाल उठाए और 4-5 सवालों में सब के सब वही था जो देश के खिलाफ जाता है, मोदी सरकार के खिलाफ नहीं।
जी, मतलब एजेंडा वही है, देश को बदनाम करना, इसलिए वो Europe गए हैं। लेकिन जो तस्वीरें सामने आई हैं उनकी मीटिंग की, उन तस्वीरों में कुछ लोग ऐसे शामिल हैं जो भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं, देश विरोधी एजेंडा चलाते हैं। किन लोगों से मुलाकात कर रहे हैं Europe में जाकर राहुल गांधी?
क्योंकि ये जब जब जहां जहां गए, अमेरिका गए, ब्रिटेन गए, अब Europe के कुछ देशों में गए हैं। अभी तो शुरुआत है बेल्जियम से, उसके बाद फ्रांस भी जाएंगे। और जब बेल्जियम में इनके आसपास जो लोग हैं वो दिखा रहे हैं कि हम जुबैर के समर्थक हैं, हम तिस्ता सीतलवाड़ के समर्थक हैं। ये तिस्ता सीतलवाड़ को Europe से ही फंड मिलता था और इसके हस्बैंड को भी इसलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि Europe के फंड पर, विदेशी फंड पर उसने जो एनजीओ बनाया, उस एनजीओ का इस्तेमाल गुजरात में दंगा फैलाने के लिए किया जा रहा था।
हम्म, हम्म,
गुलबर्ग सोसाइटी में म्यूजियम बना रहा था ये लोग, और वो म्यूजियम में क्या दिखाया गया? वो दिखाया जा रहा था कि कैसे हिंदुओं ने मुसलमानों को कत्ल किया।
हम्म, जी।
ये नहीं दिखाया जाएगा कहीं।
हम्म,
इसने तिस्ता सीतलवाड़ ने कभी ये कहा कि गोधरा कांड कैसे हुआ, वहां पर कार सेवकों को कैसे जला दिया गया, इस पर Congress ने न कहा।
हम्म, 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 जी, जी, जी।
और तिस्ता सीतलवाड़ यही जिसके एनजीओ वाले ने कहा है कि अहमद पटेल जो सोनिया गांधी के पॉलिटिकल एडवाइजर थे, उसने पैसे दिए, 30 लाख रुपया एक बार तिस्ता सीतलवाड़ को दिया कि किसी तरीके से गवाह फ्रेम करो, बदनाम करो और मोदी को जेल के पीछे भिजवाओ।
हम्म, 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 जी, जी, हम्म,
ये सारे के सारे जो देशद्रोहियों का गैंग है, उन्हीं लोगों ने इनके विदेश यात्रा के समय सारा आयोजन किया है।
हम्म, जी,
और इसलिए जब आप उस प्लेटफॉर्म पे जाएंगे तो सवाल वही होंगे जिसका जवाब आपको उसी तरीके से देना है।
हम्म, क्योंकि सबूत सामने है, तस्वीरें सामने आ चुकी हैं, ऐसे लोगों के साथ राहुल गांधी हाथ मिला रहे हैं, वैसी तस्वीरें आई हैं।
यह बिल्कुल सही है और तस्वीरें झूठ नहीं बोल सकती। अगर बातों की बात होती है, जो आपने बयान दिया पिछली बार भी जब बयान दिया तो Congress के पूरे प्रवक्ता जो थे ये बार-बार कह रहे थे आप लोगों ने ये समझा नहीं क्या कहना चाह रहे थे। लेकिन जब ये बात आगे बढ़ी और फुटेज आए, तस्वीरें आई जिसमें देखा गया कि उन लोगों ने जो कि मोदी विरोध के नाम पर देश को कमजोर किया है, सोरोस फंडेड एनजीओ, ये ओपन सोसाइटी के वो लोग भी राहुल गांधी के साथ दिखाई पड़ रहे हैं जिसके ऊपर भारत में गंभीर आरोप लग रहे हैं। भारत के कई प्रोजेक्ट को वो इसलिए रोक रहा है क्योंकि उस प्रोजेक्ट से अमेरिका को नुकसान हो सकता है, Europe के कुछ दूसरे देशों को नुकसान हो सकता है। हमें उस पर निर्भरता बनाए रखने के लिए वो पैसा लेता है। यहां पर लीगल सेल के कुछ वकीलों का संगठन बनाता है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के रास्ते प्रोजेक्ट को, ज्यादातर कोल प्रोजेक्ट हैं जिसको इन्वायरमेंट क्लियरेंस के नाम पर रोका गया, कई आदिवासी संगठनों को भड़काया गया, दंगा करवाए गए।
हम्म, जी, जी, हम्म, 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 हम्म,
ये सारे के सारे वो लोग हैं और उन्हीं लोगों के साथ इनका उठना बैठना होता है जो सब बार, हर बार Europe की यात्रा में, अमेरिका की यात्रा में सामने आई है और इस बार भी वही चीजें सामने आ रही है।
हम्म, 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 जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो राहुल गांधी एक बार फिर से अपने देश विरोधी एजेंडे पर है, उन्हीं लोगों के साथ हैं जो हमारे देश के खिलाफ एजेंडा चलाते हैं, भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं। और अभी तो शुरुआत है, लंबा वक्त राहुल गांधी Europe में बिताएंगे। आगे आगे देखिए राहुल गांधी क्या करते हैं, किस तरह से नफरत की दुकान Europe में परोसते हैं। राहुल गांधी के Europe दौरे पर हमारी नजर बनी हुई है। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।